Hello students, welcome to iPadhai. I think आप लोग सब ठीक होंगे। और लॉकडाउन धीरे धीरे खुलने लग रहा है। उम्मीद है अगले महीने या इस जुलाई के ख़त्म होते होते ही सिचुएशन काफ़ी नॉर्मल आने लग जाएगी। खैर that is not our concern. Our only concern is कि चाहे लॉकडाउन हटे या ना हटे, हटना ही चाहिए, लेकिन अगर ना भी हटे तो हमारी पढ़ाई पे उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। हम लोग पूरी कोशिश करते हैं कि हर एक छोटे से छोटा वीडियो, हर एक सिंपलेस्ट सिंप्लीफिकेशन आप तक पहुंचाया जाए। और दूसरी चीज़ एक और ये भी कि आ, क्या होता है कि जब भी कोई बच्चा नई क्लास में आता है, हमारे साथ भी ये होता था, मेरे साथ खुद के साथ, तो आ, ये एक मोटिवेशन इन जनरल हम लोगों में होता है कि पिछली क्लास से बेहतर करना है, और हम लोग उस पर बहुत मेहनत भी करते हैं। Like we would we would want to you know have perfect notebooks with perfect cover on them, अच्छे से अच्छा कवर, अच्छे से अच्छा स्टिकर हम लगाएंगे, ताकि यू नो हम सब की चाहत होती है नई क्लास में कि पिछली क्लास से बेहतर करना है। लेकिन एक प्रॉब्लम होती है, अगर पिछली क्लास में बेहतर नहीं किया होता ना, तो उसके बहुत सारे टॉपिक्स हमें नहीं आते हैं, और वो कुछ टॉपिक्स होते हैं, वो बहुत सारे तो नहीं, उनमें से बहुत थोड़े से कुछ टॉपिक्स होते हैं जो इस प्रेजेंट क्लास के लिए हमें ज़रूरी है, लेकिन क्योंकि हमें वो नहीं आते हैं, हमारा मोटिवेशन सब बह जाता है, कुछ पता नहीं चलता उसका, कुछ निकल के नहीं आता है उससे। तो we are working on this. हम, हम कोशिश कर रहे हैं कि 10-15 वीडियोस का, 15-20 वीडियोस का एक पर्टिकुलर, अ, प्रोग्राम चलाया जाए, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, हर क्लास के लिए जो प्रीवियस क्लास होगी उसके जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं हर सब्जेक्ट के, जो आपके इस प्रेजेंट क्लास में, सपोज अगर ट्वेल्थ में आप इस साल आए हैं तो इलेवेंथ के कुछ टॉपिक्स जो कंपलसरीली आपको आने ही चाहिए, बिना उनके आप ट्वेल्थ शुरू ही नहीं कर सकते, हम वो टॉपिक्स का आप, आपको एक सिंपलेस्ट, अ, सिंप्लीफिकेशन ला के देंगे कुछ 15-20 वीडियोस के सेट्स में। तो, अ, जो लोग हमसे जुड़े हुए हैं, बहुत थोड़े से लोग हैं हम लोग जानते हैं, प्लीज़ कोशिश कीजिए कि आप लोगों के साथ में अगर वो वीडियोस किसी और की मदद कर सकते हैं तो उन्हें आप जोड़ें। बहुत जल्द हम लोग ये कोर्स लेकर के iPadhai पे आएंगे। Anyways, come back to the topic. पिछली वीडियोस Henry's Law की थी, यही कुछ आपने देखा होगा कि कैसे कंसंट्रेशन ऑफ गैस प्रेशर पर डिपेंड कर रही है, यानी कंसंट्रेशन जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है प्रेशर के। अगर आप ज़्यादा अमाउंट में सॉल्यूट मिलाना चाहते हैं किसी भी सॉल्यू-, सॉल्यूशन के अंदर, तो आप प्रेशर बढ़ा दीजिए। जितना प्रेशर बढ़ाएंगे उतनी, अ, उस सॉल्यूशन की एबिलिटी बढ़ती जाएगी सॉल्यूट को अपने अंदर मिलाने की। ये था Henry's Law. पर इसमें एक प्रॉब्लम आने लगी। प्रॉब्लम क्या थी कि, अ, ये जो, ये जो कंसंट्रेशन वाला फैक्टर था ना, ये कुछ जगह काम कर रहा था, कुछ जगह काम नहीं कर रहा था। मतलब, अ, कंसंट्रेशन तो अब आप जानते हो, आपने ट्वेल्थ इलेवेंथ में पढ़ा होगा, मोलैरिटी मोलैलिटी, ये दोनों तरीके की कंसंट्रेशन हम जनरली यूज़ करते हैं। पर चाहे मोलैरिटी यूज़ करो या मोलैलिटी यूज़ करो, हमारे पास एक्यूरेट रिजल्ट्स नहीं आ पा रहे थे। कई बार फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमने देखा कि X amount of concentration Y amount of pressure पे मिल जानी चाहिए, फॉर्मूले के हिसाब से तो सही था वो, लेकिन वो प्रैक्टिकल लाइफ में पॉसिबल नहीं हो पाया। कुछ जगह ज़्यादा मिल रहा था, कुछ जगह कम मिल रहा था। तो हमें एक्यूरेसी चाहिए थी। इस Henry's Law को मॉडिफाई होने की ज़रूरत थी। मॉडिफाई मतलब इसमें कुछ करेक्शन होना था, ज़रूरी था। ऐसी बात नहीं है ये फॉर्मूला अब यूज़ में नहीं आता है, गलत था पर कंप्लीटली नहीं। अभी भी बहुत सारे केसेस में ये यूज़ आता है, बहुत सारे केसेस में हम इससे आंसर निकाल सकते हैं और वो सही भी होता है। कुछ सेलेक्टिव केसेस में एरर आने लगता है, इसलिए हमने एक और लॉ बना लिया जिसका नाम क्या रखा अपन ने, मॉडिफाइड Henry's Law. और ये लॉ जो है ये सब जगह एप्लीकेबल है, मतलब आप इसको दुनिया में कहीं भी लगाओगे ना, उन केसेस पे भी लगाओगे जो, अ, Henry's Law के केसेस थे, तो ये वहाँ पर भी एक्यूरेट रिजल्ट्स देगा और साथ-साथ में बाकी केसेस में तो देगा ही देगा जो कि Henry's Law नहीं दे रहा था। यहाँ पर क्या करा उसने, उसने कुछ नहीं करा, उसने भी, अ, एक ग्राफ बनाने की कोशिश करी। अब की बार उसने, अ, यहाँ पर हमने पहले कंसंट्रेशन लिया था, मैं एक बार रेफरेंस के लिए कंसंट्रेशन लिख रहा हूँ, हटा दूँगा बेटा, pressure of gas, right. So इस बार उसने क्या करा, इस बार उसने कंसंट्रेशन तो लेनी थी, लेकिन उसने मोलैरिटी या मोलैलिटी या नॉर्मल कंसंट्रेशन कोई भी ना लेकर के उसने क्या ले लिया, मोल फ्रैक्शन लिया कि चलो कोशिश करते हैं मोल फ्रैक्शन यूज करके देखते हैं, हटाओ मोलैरिटी मोलैलिटी को, देखते हैं अब की बार काम ठीक होता है क्या। और अब कुछ भी कहो, किसकी भी रहमत हुई हो, उसका काम ठीक हो गया। उसने देखा कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनलिटी का नेचर बन रहा है, यानी, अ, मोल फ्रैक्शन जो भी आप सॉल्यूट का यूज कर रहे हो उसको बढ़ाया जा सकता है मिलाते वक्त, अगर आप प्रेशर को बढ़ा दो। दूसरी स्टेटमेंट में कहूँ तो अगर किसी भी सॉल्यूशन में आपको एक पर्टिकुलर अमाउंट, अ, का सॉल्यूट डिसॉल्व करना है तो, अ, ये बात तो तय है कि एक पॉइंट के बाद सैचुरेशन आ ही जाएगा, है ना। अगर आपको उस सैचुरेशन पॉइंट से ज़्यादा भी सॉल्यूट उसके अंदर डालना है तो आप क्या करें, प्रेशर को बढ़ा दें। तो प्रेशर बढ़ाने से कंसंट्रेशन बढ़ जाती है और एक्यूरेसी के लिए आप मोल फ्रैक्शन यूज कीजिए सॉल्यूट का, ताकि आपको हर जगह एक एक्यूरेट रिजल्ट निकल के आके दिखे। तो हमारा सिंपल फॉर्मूला क्या आ गया, प्रेशर इस बार डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, मोल फ्रैक्शन के, ठीक है। और आपका सॉल्यूशन निकल के आ जाता है क्या, मॉडिफाइड Henry's Law. क्या निकल के आया कि प्रेशर जो है वो के एच इंटू एक्स के इक्वल है, एक्स बी कहूँ। कुछ नहीं कराया अपन ने, पिछली बार प्रेशर पी प्रेशर ही था, इस बार भी प्रेशर ही है, कोई डिफरेंस नहीं है। के एच जो है वो क्या है, हेनरीज कांस्टेंट है, ठीक है ना, और आपका एक्स बी मोल फ्रैक्शन है।
तो ये फॉर्मूला मॉडिफाइड Henry's Law का प्रैक्टिकली हर एक केस पे एप्लीकेबल हो रहा था, ठीक है। हर जगह इससे रिजल्ट्स निकलने थे, हर जगह इसके रिजल्ट्स देखने को मिल रहे थे। So this was, uh, a great achievement actually. अब अचीवमेंट तो ठीक है, हमारे पास एक कंफ्यूजन हो गई कि सर अगर न्यूमेरिकल आ जाए पेपर में तो फॉर्मूले अलग-अलग हैं, ऐसा तो है नहीं फॉर्मूले सेम है, हम कौन सा लगाएँ, मॉडिफाइड लगाएँ या फिर नॉर्मल लगाएँ। तो बेटा मैंने आपको बताया कि Henry's Law गलत हो सकता है लेकिन कंप्लीटली नहीं, कुछ केसेस में एरर दे रहा था पर मोस्टली केसेस में सही था। उन कुछ केसेस को एलिमिनेट करने के लिए एज अ क्यूमुलेटिव हमारी एक्यूरेसी को बढ़ाने के लिए हमने उस लॉ को मॉडिफाई करा और प्रैक्टिकलिटी के थ्रू मोल फ्रैक्शन के बेसिस पे हमने एक ज़्यादा एक्यूरेट रिलेशन निकाल लिया, ठीक है, ज़्यादा सटीक था ये। यूज़ दोनों कर सकते हो। न्यूमेरिकल जब आपके सामने आएगा, लेट्स से ये आ गया आपके सामने स्क्रीन पे लिखा हुआ है न्यूमेरिकल, या तो उसके अंदर जैसे इस केस में यहाँ पर दिया हुआ है as per modified Henry's law, या तो ऐसा हो सकता है, या फिर क्या हो सकता है, मान लो उसने नहीं लिखा कि ये Henry's Law का न्यूमेरिकल है या मॉडिफाइड Henry's Law का न्यूमेरिकल है, तो आप क्या करेंगे, तो आप क्या करेंगे, एक बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट यूज करेंगे जिसको कहते हैं कॉमन सेंस। कॉमन सेंस के हिसाब से इस फॉर्मूले को लगाते वक्त आपको चाहिए कंसंट्रेशन, जो कि या तो होगी मोलैरिटी की फॉर्म में या होगी मोलैलिटी की फॉर्म में। इस बात को लिख लीजिएगा, ध्यान रखिएगा। बट जब आप मॉडिफाइड Henry's Law यूज करेंगे तो आपकी जो कंसंट्रेशन होगी वो किस फॉर्म में यूज करी जाएगी, मोल फ्रैक्शन की फॉर्म में यूज करी जाएगी। तो इसी कॉमन सेंस का यूज करते हुए मान लो मैं इसे ना पढ़ूं, यूजिंग मॉडिफाइड Henry's Law को मैंने कर दिया इग्नोर कि भैया अब देखना ही नहीं है इसकी तरफ, तो मान लो है ही नहीं है क्वेश्चन में, और अब पढ़ो क्वेश्चन को। The value of constant is 150 torr. Torr एक यूनिट होती है प्रेशर की, जानते होंगे आप लोग। At 308 kelvin, kelvin is the unit of temperature, कि जो प्रेशर Henry's कांस्टेंट की वैल्यू है वो 150 टॉर है 308 केल्विन पे। बताइए वेपर प्रेशर क्या होगा एसीटोन का जब उसका मोल फ्रैक्शन 0.12 है। तो जब आपने ये पढ़ ही लिया है यहाँ पे कि यार इसने साफ-साफ लिख दिया मोल फ्रैक्शन के बारे में, तो क्या आप किसी को भी ये बताने की जरूरत है कि कौन सा लॉ लगाना है? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। जिनके पास भी कॉमन सेंस नाम का हथियार होता है ना, उनको ज़्यादा किसी के कुछ बताने की ज़रूरत होती नहीं है actually. Anyways, doing this question बहुत आसानी से हम लोग कर लेंगे, हमें कुछ भी नहीं करना, हमें फॉर्मूला लगाना है। आप लोग अच्छी तरह जानते हैं फॉर्मूला होता है के एच इंटू।
X B. अब Henry's कांस्टेंट की उसने आपको वैल्यू दे रखी है 150 टॉर, और मोल फ्रैक्शन कितना दे रखा है आपको 0.12। आंसर निकालोगे सिंपली, जो भी आपका आंसर आएगा उसकी यूनिट आ जाएगी टॉर। करना चाहो तो कर सकते हो। Let's say इस पॉइंट को हटाया मैंने, अपॉन में 100 आ गया, this is thrice, this is twice, this cancels out 6 times, तो इट्स, इट्स 18 टॉर। भाई प्रेशर की यूनिट तो टॉर ही होगी ना, मतलब जो भी होती है। अगर आपने Henry's कांस्टेंट एटीएम में यूज़ किया होता तो एटीएम आती, बार में यूज़ किया तो बार आती, पास्कल में किया होता पास्कल आती, ठीक है ना। और ध्यान रखो इसकी यूनिट एट, अ, जो भी है वो इससे मल्टीप्लाई होकर के वही रहने वाली है, क्योंकि mole fraction is actually a unitless value. जिनको नहीं पता हो ना वो ये बात सब लोग आज ही सीख लेना और हमेशा याद रखना कि कोई भी फ्रैक्शन स्पेसिफिकली केमिस्ट्री में mole fraction is a unitless value, इसकी कोई यूनिट नहीं होती है। कैसे निकालते हैं अपन? नंबर ऑफ मोल्स रखते हैं ऊपर और टोटल मोल्स रखते हैं नीचे, यानी ऊपर भी मोल्स है और नीचे भी मोल्स है, एडिशन ही तो कर रहे हो, मोल से मोल कट जाते हैं, आपका आंसर जो आता है वो यूनिटलेस निकल के आता है। तो बहुत सिंपल है, Henry's law, modified Henry's law, solubility of gas को डिटरमाइन करने के लिए हम सबको आना चाहिए, ठीक है ना। तो बेटा और न्यूमेरिकल्स मैं कोशिश करूँगा आप तक पहुँचा सकूँ किसी और तरीके से, अ, या तो हम लोग ऐसा करेंगे कि भाई पीडीएफ वगैरह अटैच करके लिंक में छोड़ दें या जो भी है। बहुत जल्दी हम लोग इस सिस्टम को और रिफाइन करेंगे आप लोगों के लिए, और वैल्यूएबल या फिर, अ, एफिशिएंट या फिर यूजफुल बनाएँगे सिस्टम को। तो तब तक के लिए बस प्लीज़, अ, अ, रेगुलरली ये वीडियोस देखते रहें। I hope ये आपकी मदद कर रहे होंगे। आपके सजेशंस, आपकी कंप्लेंट्स, जो कुछ भी है आप कमेंट्स में हमसे बात कर सकते हैं। We will be, we would be very happy to entertain them. So that's all for the day. Thank you very much.